दोस्तों, आपने अपने घरों के आसपास पोल्स में एक थ्री फेज transformer लगे हुए ज़रूर देखा होगा। सो आज हम यही देखने वाले हैं कि ये transformer बेसिकली कैसे वर्क करता है और इसका काम क्या होता है। सो थ्री फेज transformer थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, इसीलिए इसे ईजी वे में समझने के लिए हम एग्जाम्पल के लिए लेंगे एक सिंगल फेज transformer. पहले सिंगल फेज transformer का यूज़ पावर सिस्टम के साथ साथ बहुत सारी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में भी होता है। सो दोस्तों, ये सिंगल फेज transformer कोई सा भी हो, बट इसकी वर्किंग को समझने के लिए हमें समझना है सिर्फ ये तीन मेन पार्ट्स। इसका पहला पार्ट है इसकी कोर, और ये जो कोर होती है ये बहुत सारी मेटल की पतली शीट से मिलकर बनी होती है, जिसे हम लैमिनेशंस कहते हैं। और ये लैमिनेशन हमेशा एक दूसरे से आइसोलेटेड रहती है because उनके बीच में एक वार्निश की पतली सी लेयर होती है। सो इसे ऐसा इसलिए बनाया जाता है because इसमें एक एडी करंट लॉस होता है, which I will tell you later. So अब इस कोर के एक साइड में हम लपेटते हैं इस transformer का दूसरा मेन पार्ट जो कि है प्राइमरी वाइंडिंग, और दूसरी साइड हम लपेटते हैं इसका तीसरा पार्ट जो कि है इसकी सेकेंडरी वाइंडिंग। सो बेसिकली ये जो वाइंडिंग है ये कॉपर कंडक्टर होता है जिसके ऊपर ब्राउन कलर की इंसुलेशन की लेयर लगी होती है ताकि सप्लाई देने पर ये कॉइल या फिर कंडक्टर एक दूसरे से शॉर्ट ना हो जाए और ना ही ये कोर से शॉर्ट हो, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो transformer का वर्क पूरी तरीके से फेल हो जाएगा और transformer वर्क नहीं करेगा। सो जैसा कि हम समझ सकते हैं कि transformer का बेसिक वर्क ये होता है कि हम उसकी प्राइमरी वाइंडिंग में AC सप्लाई देते हैं बिकॉज डीसी सप्लाई में transformer वर्क नहीं करता है। यही रीज़न है गाइस कि हम transformer की प्राइमरी में हमेशा AC सप्लाई ही देते हैं बिकॉज transformer जिस प्रिंसिपल पे वर्क करता है वो है म्यूचुअल इंडक्शन। और गाइस यही सबसे मेन पॉइंट है, आपको हमेशा याद रखना है कि म्यूचुअल इंडक्शन क्या है। फिर अगर आपको ये पता है कि Faraday's law of electromagnetic induction क्या है तो आप म्यूचुअल इंडक्शन को ईजिली समझ जाओगे। पहले Faraday's law of electromagnetic induction बड़ा सिंपल सा है, यही बताना चाहता है कि अगर कोई कंडक्टर किसी चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड को एक्सपीरियंस करता है तो उस कंडक्टर में ईएमएफ इंड्यूस होगा, जिस वजह से उस कंडक्टर में करंट फ्लो होगा। और वही सेम प्रोसेस म्यूचुअल इंडक्शन में भी होती है। जैसे कि हम देख सकते हैं कि हम एक प्राइमरी वाइंडिंग में AC सप्लाई देते हैं, AC सप्लाई की वजह से उस प्राइमरी वाइंडिंग में चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी, और अगर कोई सेकेंडरी कॉइल इस चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड के कॉन्टैक्ट में आ जाती है तो उस कॉइल का कंडक्टर उस चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड को एक्सपीरियंस करेगा, जिस वजह से उस कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस होगा। But here as you can see guys, जो बनने वाली चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड है वो एयर में रैंडमली इधर उधर फैलती जा रही है, जो कि एक्चुअली वेस्ट हो जा रही है। सो हमें यहाँ पर एक ऐसे मीडियम की ज़रूरत होगी जो इस मैग्नेटिक फील्ड को यानी मैग्नेटिक फ्लक्स को अपने अंदर से होकर गुजारे और फ्लक्स को वेस्ट ना होने दे। सो गाइस इसलिए हम मीडियम के तौर पर यूज़ करेंगे सॉफ्ट आयरन से बनी इस कोर को। पहले लिटरली सॉफ्ट आयरन से नहीं बनी है, बट ये मटेरियल का टाइप है जिसे हम सॉफ्ट आयरन कहते हैं बिकॉज इसकी परमिएबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है और ये ज़्यादा से ज़्यादा फ्लक्स को अपने अंदर से होकर गुजारने में मदद करता है। सो गाइस इस तरह से transformer वर्क करता है। हम इसकी प्राइमरी में AC सप्लाई देते हैं जिससे ऑल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फ्लक्स बनती है जो कि इस कोर के थ्रू होते हुए सेकेंडरी वाइंडिंग से लिंक करती है, जिस वजह से चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स होने की वजह से सेकेंडरी वाइंडिंग में चेंजिंग करंट इंड्यूस होता है।
सो दोस्तों, transformer का बेसिकली वर्क यही होता है कि हम इसकी प्राइमरी में जो voltage सप्लाई दे रहे हैं उसे हम अपने हिसाब से सेकेंडरी में उस voltage लेवल को चेंज कर सकते हैं। वेल, voltage लेवल को चेंज करने के लिए ये डिपेंड करता है कि हम कितनी टर्न्स का यूज़ कर रहे हैं सेकेंडरी में, यानी कि हम कॉइल को कितने बार सेकेंडरी में लपेट रहे हैं। बिकॉज अगर सेकेंडरी साइड की टर्न्स ज़्यादा होंगी as compare to primary, then secondary side में इंड्यूस होने वाला voltage प्राइमरी के कंपैरिजन में ज़्यादा होगा। वैसे ही अगर सेकेंडरी साइड की टर्न्स कम होगी as compare to primary, then secondary side में इंड्यूस होने वाला voltage भी प्राइमरी के कंपैरिजन में कम होगा। पर दोस्तों, इसमें एक पॉइंट हमेशा याद रखना है कि अगर सेकेंडरी में voltage स्टेप अप हो रहा है तो जो करंट होगा सेकेंडरी में वो स्टेप डाउन हो जाएगा, और वैसे ही अगर सेकेंडरी में voltage स्टेप डाउन हो रहा है तो जो करंट होगा सेकेंडरी में वो स्टेप अप हो जाएगा। सो बेसिकली इसका मतलब यह है कि जो voltage और करंट का रेशियो है वो प्राइमरी और सेकेंडरी में हमेशा सेम रहेगा। बिकॉज गाइस, पावर हमेशा दोनों साइड सेम ही रहेगी, बिकॉज पावर को हम सेकेंडरी साइड में बढ़ा नहीं सकते। वो बात अलग है गाइस कि इसमें थोड़े बहुत लॉसेस होते हैं जिसकी वजह से पावर थोड़ी सी रिड्यूस हो जाती है, वो भी बहुत माइनर सी होती है। जिसमें से एक होता है कोर लॉस और दूसरा होता है copper loss. Well guys, core loss में दो टाइप के लॉसेस होते हैं, जिसमें से पहला होता है हिस्टेरिसिस लॉस और दूसरा होता है एडी करंट लॉस, जो कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वेल, हिस्टेरिसिस लॉस को कम करना वन ऑफ द रीजंस है कि हम कोर को सॉफ्ट आयरन मटेरियल का बनाते हैं। और जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि एडी करंट लॉस को कम करने के लिए हम इस कोर को बहुत सारी पतली मेटल की शीट्स में डिवाइड कर देते हैं, जिसे हम लैमिनेशन कहते हैं, और उन लैमिनेशंस को एक दूसरे से आइसोलेट करते हैं उनके बीच वार्निश की एक लेयर लगाकर, जिससे कि इसमें बनने वाला एडी करंट रिड्यूस हो जाता है और एडी करंट लॉस कम होता है। So guys, that's all the basic knowledge for a single phase transformer. और अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर देना, and if you have any doubt then please let me know in comment section. So guys, फिर मिलेंगे एक नए इलेक्ट्रिकल एनिमेटेड वीडियो में। See you, bye.